जिन्दगी में कुछ बनना हो, कुछ हासिल करना हो, कुछ चीतना हो, तो हमेशा अपने दिल की सुनो, अगर दिल से कोई भी जवाब ना आए, तो अपने आखे बंद करके अपने माँ और बाबा का नाम लो, फिर देखना, तुम्हार मंजिल पास सको के, हर मुश्किल आसान ह जाएगी, जीत तुम्हारी होगी, सिर्फ तुम्हारी, दोस्तों, शारोख खान की फिल्म काई डायलोग असल में किसी और का नहीं, बलकि उनकी जिन्दगी का फलसफा है, सबसे बड़ी जो तोफा खुदा का है, वो यह है कि हम एक सकिन के लिए हर किसी के चेरे पर, तकरी अफ बॉलिवुड कहा जाता है, एक समय पर दिल्ली का ये आम लड़का जिसको न कोई जानता था, और नहीं कोई पहचानता था, आज इतना मशूर हो चुका है, कि भारक में ही नहीं, बलकि पूरी दुनिया में उनकी एक्टिंग का लोहा माना जाता है, वो कोई और नहीं बलकि बॉलिवुड के रोमांटिक एक्टर शाहरुक खान है, शाहरुक खान एक सो से भी ज्यादा फिल्मों में काम कर चुके हैं, और अब तक 15 से भी ज्यादा फिल्म फेर अवार्ड भी जीट चुके हैं, साथ ही उनकी गिंती दुनिया के सबसे अमीर एक्टर में की जात हैं कि किस तरह से एक आम लड़का अपने जूनून और काबिलियत के दम पर आज करोडों के दिलों पर राज कर रहा है। पिता अपने परिवार के साथ दिल्ली में आकर बस गए। शारुक खान का बचपन राजिंदर नगर के इलाके में बिता जहां उनकी फैमिली एक किराये के मकान में रहती थी और उनके पिता एक रेस्टोरेंट चलाया करते थे। शारुक खान ने अपनी शुरुवाती तब आया जब उनके पिता की मृत्यू हो गई हलाकी इतने कम उम्र में पिता के खोने के बाद भी शारुक के अंदर परिशानियों से लड़ने का जजबा कभी भी कत्म नहीं हुआ। लेकिन कुछ प्रोडक्शन परिशानियों के चलते यह टीवी सीरीज एक साल के बाद रिलीस हुआ उसके बाद इन्होंने कई और टीवी सीरीज की जैसे सरकस, वागले की दुनिया, इडियट और उमीद में काम किया और उस ताइम में शाहरुक खान ने जिस तरीके से एक्टिंग की थी उनकी तुलना लोगों ने लेजंडरी दिलीप कुमार से करनी सुरू कर दी थी। मा को भी खो दिया और फिर वो इस दुहक को भुलाने के लिए मुंबई चले गए और अपने आपको एक्टिंग में पूरी तरह से जोख दिया। मुंबई जाकर उनकी किस्मत भी उनका साथ दिया और एक्टिंग को देखते हुए उन्हें कई सारे फिल्मों में काम करने को भी मिल गया जैसे कि सबसे पहले उन्हें हेमा मालिनी के डायरेक्शन में दिल आशना है के नाम के फिल्म में शाइन किया गया। यह हेमा मालिनी का एक डाइरेक्टर के तौर पर डेब्यू फिल्म था। लेकिन 1992 में रिलीज दीवाना मूवी शाहरुक खान की डेब्यू फिल्म बनी इस मूवी में उनके साथ उस टाइम के स्टार एक्टर रिशी कपूर ने भी काम किया था और फिर दीवाना बॉक्स ओफ दिल में आई चमतकार, दिल आशना है और राजू बन गया जेंटलमेन। शाहरुक खान ने अपनी एक्टिंग के जरिये पूरी दुनिया में चा गए और फिर आगे शाहरुक खान कई सारे फिल्मों में विलेन का किरदार निभाते हुए नजर आए। और वही ये मूवी थी जिसके बाद लोगों में शाहरुक खान की एक रोमांटिक छवी बन गई। इस फिल्म ने कुल 10 फिल्म फेयर अवार्ड जीते थे जिन में से शाहरुक खान को दूसरी बार बेस्ट आक्टर का अवार्ड मिला इसके बाद से शाहरुक ने अलग-अलग फिल्मों में अहम भूमिका निभाई और 1998 में करन जोहर के डायरेक्शन में आई फिल्म कभी कु जिन में से कुछ सुपर हिट रही तो कुछ फ्लॉप भी रही 1999 में शाहरुक खान ने जुही चावला के साथ एक प्रोड़क्शन हाउस खोला और इस तरह से वो एक प्रोडूसर भी बने उनके प्रोड़क्शन हाउस द्वारा बनाए गए पहली फिल्म फिर भी दिल है हिंदुस्तानी बॉक्स ओफिस एक फेलियर साबित हुई इसके बाद 2001 में शाहरुक खान के प्रोड़क्शन हाउस की दूसरी फिल्म अशोका भी बॉक्स बॉक्स ओफिस तरह फ्लॉप हो गई और एक एक्टर काफी सफल रहे शाहरुक खान एक प्रोडूसर के तौर पर कमाल करने में नाकाम रहे थे तभी 2001 में शक्ती दपावर फिल्म शूटिंग पीठ में चोट लग गई और उस चोट की वजह से उनकी पीठ में काफी दर्द रहने लगा था और जब इसका इलाज भारत में न हो सका तो उन्होंने लंदन में जाकर ट्रेटमेंट करवाया और फिर भारत वापसी के बाद उन्होंने कम से कम प्रेशर में काम करने का डिसिशन लिया हलाकि इसी दौर में मुहबबते कभी कुशी कभी गम और देवदास जैसे उन्होंने कई सारी हिट फिल्मे की और फिर आगे उन्होंने स्वदेश, बीरजारा, पहेली, डॉन, चकदे इंडिया, माय नाम इस खान, चैनने एक्सप्रेस, रावन और हैपी न्यू यर बहुत सारी हिट फिल्मों में काम किया और अपनी एक्टिंग का जादू बिखेरा। खान की यह सक्सेस स्टोरी आपको जरूरू पसंद आई होगी। इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं, अगले वीडियो में धन्यवाद।